हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आल इंडिया गुरूज दोस्तों इस वीडियो हम बात करने वाले हैं रेल बे लपी एंड टेक्शन एक्जाम के बारे में तो लपी एंड टेक्शन को जो सीवीटी बन का एक्जाम हुआ था उसका रिजल्ट आ चुका है और सीवीटी टू का जो क्या पढ़ना है और क्या उसकी पूरी स्कीम है सारी चीजें आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो आप इस वीडियो को सुरू से लेकर अगर तक धान से देखें तो चलिए सुरुगात करते हैं साथ मैं आपको बता दूँ कि मैं अनकेडमी पर भी पढ़ाता हूँ वहा हाँ पर ससांक और बलेकर जाओ आप सर्च करेंगे तो मेरी प्रफाल आपको हाँ पर मिल जाएगी फॉलो बटन पर क्लिक करके आप मेरे सभी कोर्सिस को देख सकते हैं तो सबसे पहले तो उन सभी को बढ़ाई जन्नों ने जो है वो सीवीटी वन को जो है वो क्लियर कर लि है सबसे हम बात करते हैं पार एक ही टोटल आपको यहाँ पर जो टाइम मिलेगा वो मिलेगा दो गणते तीस मिन का ठीक है मतला है यहाँ पर नाइटी मिनिट में यहाँ पर करने हैं और यहाँ पर जो मेन यहाँ पर सब्जेक्ट आप से पूछी जाएंगे वह है Mathematics General Intelligence Reasoning C म है general awareness on current affairs तो यह चारो subject जो है आपके cbt1 में भी पूछे गए थे लेकिन इसमें जो आपको c पे जो दिखाई दे रहा है science का इसको जो है वो change कर दिया गया है मतलब पहले आपका जो सलिवस था उसको totally यहाँ पर change कर दिया गया है यहाँ पर आपको engineering से later जो है वो चीज़ें पूछी जाएंगी तो यह चीज में आपको यहाँ पर बताएता हूं साथ मैं mathematics की बात करें तो उसके लिए हमारी series चल रही है इसमें number system board mass decimals fraction LCM SCF relation proportion सारी चीज़ें वैसी आने वाली जैसे कि मैंने आपको CVT1 में बताएं थी तो basic और advanced दोनों mathematics जो है इसमें question आप से पूछे जाएंगे reasoning की बात करें तो reasoning का सलिए बस भी बिल्कुल सेम ही है analogist के question alphabetical और number series question आपको यहाँ पूछे जाएंगे coding and decoding के question आएंगे mathematical operation यहाँ plus minus divide करने का आपको दिया रहा था वो सारी चीज़ आएंगी relationships के question आएंगे यहाँ पर और बहुत सारी question जो है आपर पूछे जाएंगे जो की reasoning से हमेसा पूछे जाते हैं ठीक है तो इसके लिए आप क्या करेंगे ALP का जो अभी exam हुए थे उनके जो question पूछे गए थे वो आप एक वार जरूर देख लिजे राइट अब हम बात करते हैं सबसे important basic science and engineering इसको जो है वो totally यहाँ पर change कर दिया गया है इसमें आप से question पूछे जाएंगे वो पूछे जाएंगे engineering drawing से ठीक है और आपको इसके लिए मैं एक चीज़ बता दूँ कि engineering drawing अधिया आपको पढ़ना है क्योंकि यहाँ पर engineering drawing थोड़ा सा tough subject हो जाता है और मैंने सोचा है कि इसकी उपर मैं आपके लिए वीडियो लेका रहा हूं तो यदि हो सका तो मैं आपको बहुत अच्छा इसके लिए एक वीडियो आपको provide करा दूँगा क्योंकि मैंने इसको काफी अच्छे सुझे है वो diagram बनाना है तो उसकी एक process होती engineering drawing में तो आपको पूरी process पढ़ना होगी आपको पढ़ना होगा drawing sheet के बारे में pencils के बारे में और पूरी method वगेरा जो है आपको इसमें पढ़ने होगी views की बात करें तो horizontal view, vertical view कैसा रहेगा उसका ठीक है और बहुत सारे views होते हैं जो की engineering drawing में पढ़ाये जाते हैं इसमें आपसे जो है इससे question पूछी दा सकते हैं एधि हम यहापर बात करें drawing instrument की तो drawing instrument में आप देखेंगे T square आता है, drafter आता जिससे की lining वगेरा जो है वो की जाती है, drawing board होता है, compass होता है और यह सभी चीज़ों जो है अपने आपने आपने बहुत important है और इनसे question आसानी से बन भी जाते हैं, बात करें हम line की तो line में आपसे parallel line, dotted line, horizontal line, बहुत सारी lines होती है drawing में वो सारी चीज़ें इसमें आपसे पूछी जाएंगी, मैं अभी आपको overview देता जा रहा हूं कि क्या क्या चीज़ें इसमें आपसे पूछी जा सकती है, तो इसके लिए आपको engineering drawing की जो है वो book purchase करनी पड़ेगी, जो कि ITI का syllabus complete करती है, आप book को purchase करेंगे और उसके अंदर आपको देखना है कि projection का topic कहा पर दिया है, views का कहा दिया है, drawing instrument का कहा पर दिया है, वो सर्फ उनी topic को आपको पढ़ना है, पूरी book को नहीं पढ़ना है, उसके बाद साता है symbolic representation, ठीक है बहुत सारी चीज़े है, instrument के दिया हम बात करें, तो micrometer, scale हुआ, caliper हुआ, इन सब चीज़ों के बारे हम आपसे पूछा जा सकता है, अब बात करते हैं यहाँ पर units की, तो units तो मैंने आपको बताएं थी, कौन-कौन सी, CGS पद्दती में, MKS पद्दती मे आपको इसमें जितने topic दिये हैं, आपको सिर्फ और सिर्फ इतने ही पढ़ने हैं, इसके लावा आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है, पहले आप इनको अच्छे से तयार कर लीजिए, speed and velocity यह सब यह हमने physics में पढ़े हुए है, heat and temperature, basic electricity, यदि electricity के हम बात करें, तो AC current आपने literacy से संबन दिया पर, question आप से पूछी जाएंगे, basic science and engineering के portion में, तो यह हमाली सबसे जादा important है, इसको आपको काफी अच्छे से जो है, वो cover करना है, ठीक है, उसके बाद नम्मार आता है, general awareness current affairs का, तो science and technology question यहां से आपके पूछी जाएंगे, और जितना भी current affair मतलब 2018 का पूछी आ सकते हैं, और इन सब पर जितने भी अच्छे वीडियो हो सकेंगे, मैं आपके लिए प्रवाइट कराऊंगा, उसकी सारी strategy भी आपको बताऊंगा, ठीक है, तो उसके लिए आपको का करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि आपको notification मिलते रहें, और य एक और चीज़ यह है कि part A जो है इसमें जिसके ज़्यादा marks आएंगे वो select होगा, क्योंकि part B जो है वो qualifying nature का है, मतलब आपको इसमें जो है सरफ qualify करना, इसके number calculate नहीं होगे, part B के, part A के ही number calculate होगे, मतलब आपको इस part में जो है वो अच्छे से अच्छे marks जो है वो score करने है selection के लिए, अब आते हैं हम part B पर, तो part B जो है यह रहने वाला है, 60 minute का और इसमें आप से question पूछ जाएंगे, 75 question, और qualifying marks की बात करने हैं, तो 35% marks जो है आपको इसमें लेकर आने हैं, तो 35% marks जो है आप लेकर आते हैं, तो आप इसको qualify कर लेंगे, जाता number इसमें लाने की combination of various streams of electrical engineering लिया है degree, या diploma, तो आपको in trade में से select करना था, कोई भी एक subject को, ठीक है, तो आपने जो भी यहाँ पर select किया हो, उसका आप ITI का syllabus निकाल कर, और उसको जो है जरूर पढ़ लीजिए, उसके बाद आता है second है, हाँ पर electrons engineering का, तो हाँ पर electronic mechanic, mechanic radio and TV, इसका syllabus आप देख लीजिए, ठीक है, ऐसी ही आपको सारी history में आपर दी गई है, उनका syllabus आप देखकर और इसको जरूर एक बार पढ़ लीजिए, उसके बाद नमर आता है fifth में HSC, मतलब 10 प्लस 2 भी इस पर जिनों ने भरा था, जिनका physics या मैस था, टॉल्ट लेबल पर, उनको यहाँ पर जो है, वो एक बार ध्यान देना जरूरी है, क्योंकि इसमें आपको 35% marks लेकर आना है, और यह सिर्फ जो है, वो qualifying nature का है, मतलब में आपको focus किस पर करना है, वो आपको करना है, पार ए पर, ठीक है, यह most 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 important है, जिसमें मैंने reasoning के कुछ topic भी करवा दिया है, मैं इसका भी काफी ह पर वीडियो चाहिए तो आप मुझे comment करके जरूर बताईए, जितने ज़्यादा मुझे comments मिलेंगे, उस topic पर जो है, मैं आपके लिए video जरूर लाने की कोशिस करूँगा, तो आप जो है, यह पूरा सलेबस था, जो कि आपके लिए most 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 important है, उसको अच्छे से समझना, तो okay friends, यह सारी information मुझे आपको इस video में देने थी, आपको इस video कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताईए, और इस video को अपने friends का ज़्यादा share के, जिससे की सभी को इसको जानकारी जो है, वो मिल सके, और आपकी भी जो है, वो help हो सके, तो मिलते हैं next session में, thank you, जैहिंद झाल, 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 झाल